Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं ह्यूमरस बोन के अटैचमेंट की। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी ह्यूमरस बोन का side determination and second part में हमने बात की थी ह्यूमरस बोन के जनरल फीचर्स की। आज की वीडियो हम स्टार्ट करने वाले हैं ह्यूमरस बोन के अटैचमेंट्स। तो ये सारे अटैचमेंट मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर रखे हैं, तुम देख सकते हो इस तरीके से। जो मैंने ब्लू कलर से ड्रॉ किया है ये ये है मसल का इंसर्शन। जो मैंने रेड कलर से ड्रॉ किया है ये है मसल का origin and green one is ligament. ठीक है, मैं वन बाय वन तुम्हें इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि इसके अटैचमेंट कहाँ से कैसे कैसे होते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके लेसर ट्यूबरकल की। ये मैंने एंटीरियर साइड से पकड़ी है और ये मेरी लेफ्ट बोन है। साइड डिटर्मिनेशन मैंने तो यहाँ समझा रखा है। ये मेरी लेफ्ट साइड की बोन है और ये मैंने एंटीरियरली पकड़ रखी है। तुम्हें दिख रहा होगा मैंने एंटीरियरली पकड़ रखी है इस तरीके से। This one is lesser tubercle and this one is head. तो देखो जो तुम्हें यहाँ पर मसल का इंसर्शन दिख रहा है लेसर ट्यूबरकल के ऊपर, इस मसल का नाम है सबकैपुलरिस मसल। सबकैपुलरिस मसल मैंने तुम्हें कहाँ पढ़ाई थी? scapula में। याद है कुछ या नहीं? scapula मैंने तुम्हें पढ़ाया था, जो scapula की कोस्टल सरफेस है वहां से सबकैपुलरिस मसल का ओरिजिन होता है और इसका इंसर्शन कहाँ होता है? लेसर ट्यूबरकल ऑफ ह्यूमरस। इसी तरीके से अगर मैं बात करता हूँ इसे ग्रेटर ट्यूबरकल की, तो इसके ग्रेटर ट्यूबरकल में तीन मसल का इंसर्शन होता है। जो सबसे ऊपर दिख रही है तुम्हें मसल, ये एंटीरियरली भी दिख रही है और पोस्टीरियरली भी दिख रही है। इसका नाम है supraspinatus muscle. This one, this one is supraspinatus muscle. इसके जस्ट नीचे जो मसल है वो है इंफ्रास्पिनेटस मसल। यह भी सारी मसल मैंने तुम्हें scapula में पढ़ा रखी है। और इसके नीचे वाली मसल है teres minor muscle. This one, this one is teres minor muscle. ये भी कहाँ पर है? ग्रेटर ट्यूबरकल के ऊपर प्रेजेंट है। अब मैं बात करता हूँ बाइसिपिटल ग्रूव की। This is bicipital groove, this is lateral lip of bicipital groove and this one is medial groove of bicipital groove. क्योंकि ये मीडियली है ओरिएंटेड, ये laterally, this one is front. तो इसका जो लेटरल लिप है, this one is bicipital groove. जो ये बाइसिपिटल का लेटरल लिप है, यहाँ पर कौन सी मसल इंसर्शन हो रही है? Pectoralis major muscle. This one, this muscle is pectoralis major muscle. And अगर हम बात करते हैं इसके मीडियल लिप की, इस बाइसिपिटल ग्रूव की अगर हम मीडियल लिप की बात करते हैं तो इस पर इंसर्ट हो रही है teres major muscle. This is teres major muscle and roof of the bicipital groove inserted the latissimus dorsi muscle. This one, this one is latissimus dorsi muscle. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे सारा अपर पार्ट का, हेड का सब कुछ हमने सारी मसल इंसर्शन पढ़ लिया है। इतनी ही मसल तुम्हें इसके अंदर ध्यान रखनी है। ये कौन सी है? Subscapularis muscle. This one is supraspinatus, infraspinatus, teres minor. This one is pectoralis, this one is pectoralis major, this is teres major and this one is latissimus dorsi muscle. ठीक है, बहुत सिंपल है, यूं ही याद हो जाएगा।
हम थोड़ा नीचे मूव करते हैं। अगर हम इसमें थोड़ा नीचे चलेंगे तो हमें एक मसल और दिखेगी यहाँ पर, दिस इज डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी। मैंने जनरल फीचर्स में बताया था तुम्हें, ये क्या है, डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी है। और डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी के ऊपर ही डेल्टॉइड मसल का क्या होता है, इंसर्शन होता है। ये रहा हमारे ये सारे इंसर्शन हो गए। अब हम बात करेंगे ह्यूमरस की ओरिजिन की, कौन कौन सी मसल्स का इसके अंदर ओरिजिन होता है। बहुत सिंपल है, यूं ही याद हो जाएगी तुम्हें भी। तो देखो मैंने यहाँ पर इसे एंटीरियरली पकड़ रखा है और एंटीरियरली पर यहाँ पर इस मसल का ओरिजिन हो रहा है। इस मसल का नाम है ब्रेकियालिस मसल और ये कहाँ से ओरिजिन कर रही है, this one is anterior part, this one is lateral, this one is medial, and this surface is anteromedial surface, this one is anterolateral surface. तो ये एंटीरोमीडियल सरफेस से भी और एंटीरोलेटरल सरफेस से भी ओरिजिन हो रही है lower half of the humerus, upper half में नहीं है, ये लोअर हाफ में anteromedial surface and anterolateral surface से क्या कर रही है, ओरिजिन कर रही है। इस मसल का नाम क्या है, ब्रेकियालिस मसल। ठीक है, हम थोड़ा सा और नीचे इसके अंदर मूव करते हैं, नीचे की तरफ इस तरीके से। This side is lateral, this side is medial. अगर मैं बात करता हूँ इस मसल की, तो इस मसल का नाम है ब्रेकियोरेडियालिस मसल। ये सुप्राकॉन्डाइलर रिज के अपर पोर्शन से ओरिजिन कर रही है। This is lateral supracondylar ridge, this is medial supracondylar ridge. मैंने पढ़ाई थी ना तुम्हें। तो लेटरल सुप्राकॉन्डाइलर रिज के अपर पार्ट से कौन सी मसल ओरिजिनेट कर रही है, ब्रेकियोरेडियालिस मसल। ठीक है, इसके जस्ट नीचे एक मसल और ओरिजिन कर रही है जिसका नाम है external carpi radialis longus muscle, this is. ठीक है, इसके जस्ट नीचे एक मसल और ओरिजिन कर रही है जिसका नाम है कॉमन एक्सटेंशन ओरिजिन। और इसके just opposite this is lateral epicondyle, this is lateral epicondyle. यहाँ से कौन सी मसल ओरिजिनेट कर रही है, कॉमन एक्सटेंशन ओरिजिन। और इसके अपोजिट क्या होगा, मीडियल एपिकॉन्डाइल। मीडियल एपिकॉन्डाइल क्या होता है, ज्यादा प्रोमिनेंस होता है, दिख रहा है तुम्हें। यहाँ से मसल ओरिजिनेट कौन सी कर रही है, कॉमन फ्लेक्शन ओरिजिन, तुम्हें दिख रहा है। और इसके जस्ट ऊपर क्या होगा, मीडियल एपिकॉन्डाइलर रिज। यहाँ से मसल कौन सी ओरिजिनेट कर रही है, प्रोनेटर टेरिस मसल, तुम्हें दिख रहा है ना ये, this is pronator teres muscle. ठीक है, तो ये हमने यहाँ पर सारे इसके ओरिजिन देख लिए। अब थोड़े से ओरिजिन इसके और बचे हैं, मैं इस बोन को इस तरीके से टर्न करता हूँ। This one is posterior surface. तो इसके पोस्टीरियर सरफेस से एक मसल का और ओरिजिन होता है जिसका नाम है tricep brachii muscle. This one is, this is tricep brachii muscle. ये कलर थोड़ा यहाँ से चला गया इस तरीके से। ये है हमारी ट्राइसेप ब्रेकियाई मसल। ठीक है, अब बचे इसके लिगामेंट। इसके पास दो लिगामेंट होते हैं। एक लिगामेंट होता है फॉर शोल्डर जॉइंट, ये हमें यहाँ पर दिख रहा है, ये कैप्सुलर लिगामेंट है for shoulder joint, green colour से देखो तुम्हें दिख रहा होगा।
और एक लिगामेंट और है इसके अंदर जो है एल्बो जॉइंट के लिए, this one, this capsular ligament is for elbow joint, this capsular ligament is for elbow joint. तो इसके पास दो कैप्सुलर लिगामेंट है, एक शोल्डर जॉइंट के लिए और एक एल्बो जॉइंट के लिए। तो यहाँ पर इसकी सारी अटैचमेंट हमने बहुत जल्दी से कंप्लीट कर ली है। मैंने यहाँ पर तुम्हें इसलिए नहीं लिखवाया, अगर मैं यहाँ पर लिख लिख कर तुम्हें सारी चीज़ समझाता तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। तुम्हारे पास बी डी चौरसिया है अपनी एनाटॉमी की, उससे तुम देखिए जो बातें मैंने तुम्हें बताई हैं वो सारी तुम्हें as it is B D Chaurasia में मिलेगी, ठीक है। अगर कुछ भी क्वेरी होती है तो तुम मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, या फिर ईमेल एड्रेस भी मैंने अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ पर भी जाकर मुझे बता सकते हो। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अपनी जो भी प्रॉब्लम है मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। और मेरे चैनल पर अभी विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.